Hello friends, welcome to S N D education. दोस्तों, काफ़ी अच्छी वैकेंसी आपके लिए लेकर आया हूँ। ये है आपकी gmrc यानी कि gujarat metro rail corporation की तरफ से वैकेंसी, जिसमें कि आपको कम्प्लीटली डिटेलिंग आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ। notification पूरा का पूरा देखिएगा, पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ डिटेल्स। और ज़्यादा जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहते हैं। और एक रिक्वेस्ट है, आप हमारी वीडियो अगर अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, gujarat metro rail corporation की तरफ से यहाँ पर आपके लिए वैकेंसी है और यहाँ पर आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर आपका G M R C oblique H R oblique rect oblique O N M oblique twenty twenty three oblique zero five रखा गया है। डेट जो कि यहाँ पर आपकी रखी गई थी टेंथ मई से ये अप्लाई हो चुका है। बी लेटेड, बट आपके लिए अभी भी चांस है, आप अभी अगर नहीं भरा है तो पूरा का पूरा notification जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा। और इसी के साथ में आपको यहाँ पर रिक्रूटमेंट जो दी गई है notification ओ एंड एम में, ये है आपके नॉन एग्जीक्यूटिव्स के लिए, ठीक है। तो ये आपके लिए रखा गया है। चलिए बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके लिए जो कि ऑनलाइन सबमिशन रजिस्ट्रेशन के लिए रखा गया था डेट, ये टेंथ मई से स्टार्ट हो चुका है और नाइन जून तक ये चलने वाला है। तो अभी भी नाइन डेज़ है, आप फटाफट अपना जो है फॉर्म फिलअप कीजिएगा, बट उससे पहले ये वीडियो पूरी कंप्लीट देखिएगा, नहीं तो गलती हो जाएगी, है ना। तो लास्ट डेट ही आपका हो गया। हाँ, gujarat metro rail dot com यहाँ पर आपका ऑफिशियल लिंक है वेबसाइट का। पेमेंट की अगर बात की जाए तो ऑनलाइन मेथड से आप कर सकते हैं, ठीक है, जिसमें आपके नेट बैंकिंग हो गया, आपका डेबिट कार्ड्स हो गए, रुपे, वीज़ा, किसी भी तरीके से आप कर सकते हैं, है ना। क्रेडिट कार्ड, इंटरनेट बैंकिंग सब कुछ हो जाएगा। और यहाँ पर ये आपको जो है टेंथ मई से नाइन जून के बीच में ही पेमेंट करना होगा। और डेट ऑफ टेस्ट जो कि सब्जेक्ट टू चेंज अगर आप करना चाहते हैं तो जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री आप कर पाएंगे। अब आपका इंपॉर्टेंट डेटाबेस देख लेते हैं, क्या क्या वैकेंसी, क्या क्वालिफिकेशन, सारी डिटेलिंग यहाँ पर करने वाले हैं। और ऑफिशियल notification आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, चेकआउट कीजिए और ज्वाइन जरूर कीजिए। आप ही के लिए बनाया, लेटेस्ट अपडेट जितने भी वो सारे सारे आपको वहीं करते हैं। और साथ ही ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे आपसे डिस्कशन और कोई नेक्स्ट वीडियो के लिए अगर आप बताना चाहें तो बता सकते हैं। फर्स्ट जो यहाँ पर दे रखा है S C oblique T O, जिसमें ग्रेड आपका जो दिया गया है तैंतीस हज़ार से जो है एक लाख रुपये तक रखा गया है। और नेम ऑफ द पोस्ट आपका station controller train operator S C oblique T O रखा गया है, जो कि इस पद का नाम है। और नंबर ऑफ वैकेंसी डेढ़ सौ यहाँ पे दी गई है। जनरल के लिए सिक्सटी वन है, एस सी बी सी के लिए फोर्टी वन है, एस सी के लिए इलेवन, एस टी के लिए ट्वेंटी टू, ई डब्ल्यू एस के लिए fifteen. Diploma in engineering, mechanical, electrical, computer engineering, electronics, electronics and communication, ये सारे के सारे आपको इसके अंदर क्वालिफिकेशन के तौर पे मांगा गया है। एज ऑन आपका जो डेट रखा गया है वो अठारह से अट्ठाईस रखा गया है। एडवर्टाइजमेंट की डेट तक आपकी ये एज होनी चाहिए या इसके बीच में होनी चाहिए। अब मेडिकल स्टैंडर्ड्स की as per government rule any one जो है ए वन का सर्टिफिकेशन आपका यहाँ पे मैनुअली चेक किया जाएगा, मेडिकल होगा। सेकंड जो आपका देखने को सी आर ए देखने को मिलता है, पच्चीस हज़ार से अस्सी हज़ार यहाँ पे इनकम है। और कस्टमर रिलेशन असिस्टेंट के लिए जो सी आर ए है तो जनरल की नाइनटीन है। टोटल पोस्ट यहाँ पे फोर्टी सिक्स दी गई है। एस बी सी की, एस ई बी सी के लिए जो है ट्वेल्व है, एस सी के लिए थ्री है, एस टी के लिए सेवन है और ई डब्ल्यू एस के लिए फाइव है। Science in graduate physics chemistry mathematics, यानी कि आप मोटा मोटा बोलो तो बी एस सी अगर आपने कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से अट्ठाईस साल रखा गया है, ए वन सर्टिफिकेशन मेडिकल रहेगा। थर्ड जो आपको यहाँ पे जेई इलेक्ट्रिकल जूनियर इंजीनियर की पोस्ट है और इसमें आपको थर्टी वन एन ओ एस यानी कि वैकेंसीज दी गई है। जनरल की थर्टीन है, ओबीसी की एट है, एससी की दो है और इसी के साथ एसटी की फाइव है, ईडब्ल्यूएस की तीन है। डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से अट्ठाईस साल, A one category not below, इससे जो रहेगा वो नहीं माना जाएगा, not below the age three A three है ना, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पर और जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी निकाली गई है, देखिए जेई की जितनी पोस्ट है उन सभी के लिए तैंतीस हज़ार से एक लाख रुपए पर मंथ सैलरी रखा गया है। इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका ट्वेंटी एट वैकेंसीज है, ग्यारह जनरल की, ओबीसी की आठ है, एससी की दो है, एसटी की चार, ईडब्ल्यूएस की तीन है। Diploma in electronics, electronics communication, ये सब कुछ है criteria, A one certification not below than I three, ठीक है। और इसी के साथ में आपका फिफ्थ है जेई मैकेनिकल के लिए जूनियर इंजीनियर के मैकेनिकल मांगा गया है और ट्वेल्व यहाँ पे पोस्ट रखी गई है, जन, जनरल की फाइव है, ओबीसी की तीन है, एससी की एक है, एसटी की दो है, ईडब्ल्यूएस की एक है। Qualification diploma mechanical, same age criteria यहाँ पे रखा है। फोर सिक्स है आपका जेई सिविल और सब कुछ यही है, सिक्स या वैकेंसी आपको देखने को मिल जा रहा है, ठीक है। और इसी के साथ में जनरल की दो है, ओबीसी की दो है, एसटी की एक है, ईडब्ल्यूएस की एक है, मैकेनिकल सिविल और सब कुछ रहने वाला है। मेंटेनर फिटर यानी कि आईटीआई वालों के लिए बीस हज़ार से साठ हज़ार है, मेंटेनर फिटर की है फिफ्टी एट आपके यहाँ पे वैकेंसी है, जनरल की twenty four, sixteen OBC, SC चार और एसटी की नौ, ईडब्ल्यूएस की पाँच है। टेंथ प्लस आईटीआई अगर आपने कर रखा है फिटर से तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से पच्चीस साल आपकी एज रखी गई है। बी वन आपका यहाँ पर मेडिकल होगा। अब देखिए यहाँ पर आपके मेंटेनर की इलेक्ट्रिकल में दी गई है, सेम यहाँ पे सबका क्राइटेरिया है। और इसी के साथ में जो है आपको इलेक्ट्रिकल से इलेक्ट्रीशियन से जो है आपका आईटीआई होना चाहिए। जनरल की साठ मतलब ट्वेंटी फाइव है, टोटल वैकेंसी आपको सिक्सटी दी गई है, ओबीसी की सोलह है, एससी की चार है, एसटी की नौ है, ईडब्ल्यूएस की छः है। वही टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए, दो साल का किया होना सर्टिफिकेट और बी वन। मेंटेनर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी आपका सेम सब कुछ है, बस थर्टी थ्री यहाँ पर आपको वैकेंसी देखने को मिल रही है। जनरल के लिए फोर्टीन है, ओबीसी के लिए नौ है, एससी के लिए दो है, एसटी के लिए पाँच है, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन है, ठीक है। और बाकी सब कुछ रहना। अब देखिए candidate also higher qualification respective discipline also apply, अगर इससे ऊपर अगर आपने पढ़ाई कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Vacancies are decrease and increase दोनों हो सकती है। पोजीशन जी। तो यहाँ पर जो है advice to above for the technical post not available for person with disability, यानी पी डब्ल्यू बी डी के लिए यहाँ पर कोई भी वैकेंसी नहीं है। ओके, और candidate can not apply for the more than one post, एक पोस्ट से ज़्यादा आप अप्लाई नहीं कर सकते। Candidate apply after selection likely posted to Ahmedabad में आपकी पोस्टिंग होगी, गांधीनगर में हो सकती है, ठीक है, और project of G M R C Gujarat, ठीक है। रिलैक्सेशन जो आपका S C S T S C B C और सारे सब कुछ रहेगा वो एज़ पर गवर्नमेंट रूल्स के हिसाब से आपका रहने वाला है। क्वालिफिकेशन आपको मिनिमम मैंने सारी की सारी बता दी है, एज़ पर आपका डिप्लोमा, डिग्री, आईटीआई ये सब आपसे मांगा गया है। हाँ, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि such candidate will be admitted to the examination and has to produce the original marksheet at the time of verification, failing with the will be disqualified. ठीक है, तो यहाँ पर आप अगर ये डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं करेंगे, दिखाएंगे नहीं, तो आपको डिस्क्वालीफाई माना जाएगा। अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की, जिसमें आपका रिटन टेस्ट रहेगा हंड्रेड मार्क्स का और गुजराती लैंग्वेज टेस्ट रहेगा ट्वेंटी मार्क्स का। तो यहाँ पर आपका जो है, यहाँ पर आपको ये क्राइटेरिया फुलफिल करना पड़ेगा, गुजराती लैंग्वेज का भी टेस्ट आपको देना पड़ेगा, ट्वेंटी मार्क्स का रहने वाला है। तो मिनिमम स्कोर जो रहेगा sixty percent marks and reservation category में जो है आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स रखा गया है। Gujarati language shall only be considered for section, Gujarati language will not the considered for merit list के लिए कंसीडर नहीं किया जाएगा, सिर्फ आपको पास करना है, ठीक है, तो ये आपके लिए सही है। एग्जामिनेशन पैटर्न की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको दिया गया है जो कि duration of the test 120 minute रहेगा, दो घंटे का रहने वाला है और जिसमें कि आपके 20 क्वेश्चन रहेंगे गुजराती लैंग्वेज के। लॉजिकल लियाबिलिटीज़ रहेगी, रीजनिंग आपका 20 क्वेश्चन रहेगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 20 क्वेश्चन रहेगा, जनरल इंग्लिश का 20 क्वेश्चन रहेगा, टेक्निकल नॉलेज के 40 क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो इस हिसाब से आपका 120 क्वेश्चन का पेपर बनने वाला है, ठीक है। इसके अलावा आपके मेंटेनर की अगर बात की जाए तो यहाँ पर भी आपको 120 मिनट मिलेंगे, 100 क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, 44 क्वेश्चन टेक्निकल के रहेंगे, गुजराती के 20, बाकी सबके जैसे कि लॉजिकल एबिलिटी और रीजनिंग के 15 क्वेश्चन है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 10 है और जनरल इंग्लिश के 15 है। syllabus जो रहेगा वो आपका अवेलेबल यहाँ पे gujarat metro rail dot com पे दिखा दिया गया है। आपको जो है ये लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, एक बार चेकआउट कर लीजिए। और इसी के साथ में नेगेटिव मार्किंग की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपके लिए रखा गया है नेगेटिव मार्किंग के तौर पे जो कि वन फोर्थ आपकी माइनस मार्किंग रहने वाली है। चार क्वेश्चन गलत करोगे, एक सही क्वेश्चन का मतलब एक नंबर काट लिया जाएगा, ठीक है। कट ऑफ स्कोर की अगर बात की जाए तो मिनिमम पासिंग कट ऑफ जो रहने वाली है total score as decided by the GMRC के द्वारा जो है कट ऑफ सेट की जाएगी। आपको मेरिट लिस्ट में अच्छे मार्क्स लेके आने पड़ेंगे।
ओके, और इसी के साथ में medical examination qualifying in the test और ये सब कुछ आपको शॉर्टलिस्ट होना पड़ेगा। तो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड जो रहेगा ट्रेनिंग का, ये आपका पाँच साल रहने वाला है, ये आपके लिए काफ़ी अहम रहता है, ठीक है। और इसके अलावा जो है यहाँ पर आपको एक लाइन दी गई है, selected candidate as per appointed training cum probation for the period two years के लिए रखा जाएगा प्रोबेशन पीरियड। पे एंड एमोलमेंट्स अगर बात की जाए तो यहाँ पे फर्स्ट जो दिया गया है station station controller train operator S C oblique T O, जो कि स्टाइपेंड जो रहेगा पर मंथ फर्स्ट ट्रेनिंग के दौरान, तो ये रहेगा सोलह हज़ार रुपये और सेकेंड पीरियड में आपको अठारह हज़ार मिलेगा। इसके अलावा सी आर ए में जो है चौदह हज़ार रहने वाला है और सोलह हज़ार रहने वाला है। जूनियर इंजीनियर के लिए सोलह हज़ार मिलेगा और अठारह हज़ार रुपये मिलेगा। इसके अलावा मेंटेनर्स जो है उसके लिए बारह हज़ार रहेगा, चौदह हज़ार रुपये रहने वाला है, ठीक है। तो ये अच्छा आपको यहाँ पर पैकेज देखने को मिल रहा है ट्रेनिंग के दौरान। एज रिलैक्सेशन के लिए जो है पाँच साल S C S T E W S के लिए, तीन साल S C B C O B C के लिए और इसके अलावा जो है ex serviceman forty five years रखा गया है। हाँ, पेमेंट की बात अगर की जाए तो यहाँ पे नॉन रिफंडेबल रहने वाला, इंक्लूड और चार्जेस रहने वाले हैं। छः सौ रुपये जो रहेगा वो आपका रहने वाला है, नॉन रिफंडेबल रहेगा जनरल और अनरिजर्व वालों के लिए। O B C S C B C के लिए जो है तीन सौ रुपये रखा गया है और S C S T E W S के लिए डेढ़ सौ रुपये रखा गया है और बैंक चार्जेस तो रहेंगे ही सही, है ना। अब अप्लाई कैसे करना है तो डिटेल यहाँ पर दी गई है, जो कि ऑनलाइन एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन करना है, पेमेंट ऑफ फीस करना है, फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड करने पड़ेंगे, ठीक है। और ये आपका जो है दस मई 2023 से नौ जून 2023 तक चलने वाला है, ये फिर से बता रहा हूँ। बिफोर रजिस्ट्रेशन आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है वो भी यहाँ पर दिया गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। फर्स्ट तो आपको स्कैन लेटेस्ट फोटोग्राफ और सिग्नेचर पंद्रह के बी के साइज़ का डालना है। इसके अलावा आपको जो है वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको अपलोड करना होगा, ठीक है। इसी से आपसे जो है आपको अपडेट दिए जाएंगे। इसके अलावा आपका application fees, intimation charges non refundable रहेगा, स्टार्ट डेट और एंड डेट तक रहने वाला है। इसी के साथ में आपका एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको जो है ये वेबसाइट पर जाना होगा और यहीं से आप जो है अप्लाई लिंक पर क्लिक करेंगे, ठीक है, अप्लाई करना होगा। इसके बाद select the G M R C advertisement click करना पड़ेगा, अप्लाई कर देंगे। फिर वहाँ पर आप अपनी डिटेल डिटेल्स डालेंगे, रीड द केयरफुली आपको सारा का सब कुछ क्राइटेरिया पढ़ना होगा और अप्लाई करने के बाद में जो है प्रिंट आउट रखना होगा, ठीक है। तो ये सारा का सारा अप्लाई नाउ करके वन टाइम रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा, है ना। और ठीक है, और इसी के साथ में आपको बाकी सारी जो भी फॉर्मेलिटीज़ है वो सब करके जो है अपना प्रिंट आउट रख लेना है, ठीक है। ये हो गया आपका प्रिंट। और पेमेंट का जो है ऑनलाइन आपको एक बार स्क्रीनशॉट ज़रूर रख लेना, कोई क्वेरीज आएगी तो आपको हेल्प करेगा।
पेमेंट आप कर सकते हैं, पेमेंट आप कर सकते हैं बैंक और सारे का सारा यहाँ पर आपको प्रोसीजर दे दिया गया है। बट यहाँ सिंपली कुछ भी नहीं है, आपको सिर्फ अपना जो है पेमेंट करने के बाद में डेबिट कार्ड या जो भी है UPI, master card, mobile wallet सभी से आप कर सकेंगे, ठीक है। यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस आपको दी गई है जो कि upload the photograph and signature के लिए दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है photograph and signature unclear after upload, re upload photograph and signature such case आप कर सकेंगे, ठीक है। और फोटोग्राफ इमेज जो रहेगी वो आपका कलर फोटो वाला होना चाहिए, सारा जनरल जो आपका रहता है वही सब कुछ होना चाहिए, ठीक है। ये इंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पर दिया गया है। बाकी क्लियर फोटो डालिएगा और लेटेस्ट डालिएगा। साइज़ मैं यहाँ पर आपको बता दूंगा, डायमेंशन आपका जो है दो सौ से ती-, दो सौ इंटू दो सौ तीस पिक्सल का आपका फ़ोटो होना चाहिए। सचेस आपका नॉट मोर देन पंद्रह के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, ठीक है। और इसी के साथ में जो है, मोर देन अगर पंद्रह के बी है, ठीक है, ensure that the size of the scanned image is not more than पंद्रह K B. If the size more than the adjust the setting scanner D P I resolution. तो आपको इंश्योर कर लेना है कि पंद्रह के बी से ज़्यादा का ना हो, और अगर है तो आपको सेटिंग में जाके डी पी आई रेजोल्यूशन को कम कर देना है, जिससे पंद्रह के बी का हो जाएगा। सिग्नेचर इमेज के लिए भी यही सब कुछ रखा गया है, एक सौ चालीस इंटू साठ पिक्सल का होना चाहिए, पंद्रह के बी साइज़ रखा गया है, और आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए सिग्नेचर, ठीक है। और इसके अलावा चलो यहाँ पर मैं आपको और भी चीज़ें बता देता हूँ। सिग्नेचर ये सारे इंस्ट्रक्शन आपको एक बार देख लेने हैं। ऑफिशियल notification मैं आपको टेलीग्राम पे दे दे रहा हूँ, देखिएगा और ज्वाइन भी कर लीजिएगा। वेरिफिकेशन आपका हो जाएगा एज इट इज़। आपको फर्दर अपने डॉक्यूमेंट क्वालिफिकेशन सारे केसेस जितने भी है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, अदर क्वालिफिकेशन सारा सबमिट आपको करना होगा वेरिफिकेशनल ओरिजिनल सर्टिफिकेट ले जाकर, ठीक है। स्पेशल इंस्ट्रक्शन क्या है, जो submit the examination call letter at the time of examination जो रहेगा उस टाइम पे आपका कॉल लेटर जमा कर लिया जाएगा। आपका आइडेंटिफिकेशन भी किया जाएगा, ठीक है। वोटर आईडी, लाइसेंस और ये सब कुछ आपको इनमें से कोई सा भी PAN card, passport, driving licence, bank passbook या फिर आधार कार्ड जो भी है वो सब कुछ आपको लेके जाना है ताकि वेरिफिकेशन किया जा सके। इसके अलावा कुछ आपके जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए रखे हैं, ईमेल पर आपको जो है अपडेट कर दिया जाएगा। और नो ऑब्जेक्शन, अगर आप एक्स सर्विसमैन मतलब कोई भी अगर आप गवर्नमेंट पीएसयू से हैं तो आप नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। और इसी के साथ में जो है कैंडिडेट ईमेल देयर क्वेरीज, अगर आपकी कोई भी क्यूरी है, ठीक है, तो आप जो है इस हेल्प डेस्क नंबर पे जाके जो है अप, अपनी क्वेरीज को क्लियर कर सकते हैं। तो ये पूरी जानकारी आपको यहाँ पे मैंने दे दिया है। जनरल इन्फॉर्मेशन जितनी भी थी सारी आपको मैंने बता दी है। तो आप ज़रूर इस वैकेंसी को अप्लाई कीजिए और अगर इसके अलावा कोई क्वेरीज है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चलिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।